सूर्य देव भी मयूखा दित्य नाम से वहीं पर स्थिर हो गए काशी के बारा आदित्यों में मयूखा दित्यों का प्रमुक स्थान है इन्ही सूर्य देव के शरीर से एक नदी प्रकट हुई जो के किरणा नाम से प्रसिद्ध हुई और गभस्ती श्वर से नीचे जाकर पंच गंगा तीर्थ में संगमित होई तभी से पंचनद तीर्थ की पांच नदिरों में एक किरणा भी शामिल हो गई मा मंगला गौरी भी पूर्वा भी मुखा होकर वहीं विराजमान हो गई इनका एक अन्य नाम ललित कान्ता देवी भी है सौभाग्यवती तथा कुमारी का दोनों ही स्त्रियों के लिए मंगला माता का अनुक्रह या कृपा प्रसाद अत्यंत अनिवार्य है बिना मंगल कृपा के कुछ भी संभव नहीं इसलिए कुमारी कन्याएं योग्यपति पाने के लिए तथा सौभाग्यवती स्त्रियां अपने सुहाग को स्थिर रखने के लिए मा मंगला गौरी के पूजा करती है प्रत्येक मंगलवार के दिन देवी की पूजा करने का विशेश महत्व है स्वयम माता सीता ने भगवान श्ट्री राम को पती के रूप में प्राप्त करने के लिए मा मंगला गौरी का वरत किया था श्रेक्रश्न की पठरानी रुक्मनि में भी इसी मंगला देवि की कृपा से भगवान श्रेक्रश्न को पाया था स्वयम मा पारवती ने शिव जी को पति रूप में पाने के लिगे मा मंगला गवरी का पुरत किया था स्कंद पुराणान तरगत शावण मास महात्म में ये कथा आई है कि माता मंगला गवरी की कृपा से सुशीला नामक स्त्री को अपना बिछुडा हुआ पति उन्हाप्राप्त हुआ और उसका पति देवी की कृपा से अलपायु से दीरखायु हो गया मंगल, चंडिका, सर्व मंगला, नारायनी आदि अनेक नामों से ये देवी विख्यात है हरितालिका व्रत की अधिश्ठात्ती देवी मां मंगला गवरी ही है विवाह के पूर्व या बाद में स्त्री पुरोशों के मंगल दोशों का निवारण देवी मंगला की मंगल कृपा के बिना संभव नहीं